Yes, so hello everyone, Hitesh here. Today we're gonna talk about the movie called Predator. ये मूवी मेरी क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर alien और इंजीनियर यूनिवर्स की फिफ्थ मूवी है और पर्सनली कहूँ तो ये मूवी भी मुझे काफी ज्यादा पसंद आई। 2018 में आई इस मूवी के सीजीआई, वीएफएक्स और साथ ही ग्राफिक्स काबिल तारीफ हैं। और अब जब इतनी ही तारीफ हो चुकी है, so now without wasting time चलिए आते हैं इस कहानी की मेन स्टोरी लाइन की तरफ, जिसकी शुरुआत में हम स्पेस में एक स्पेसशिप को देख पाते हैं जिसे कि खुद एक प्रीडेटर ड्राइव कर रहा था और उसके पीछे एक सुपर प्रीडेटर पड़ा था और इन दोनों के ही बीच में काफी ज्यादा चेस सीक्वेंस हमें दिखाया जाता है। अब नॉर्मल प्रीडेटर उससे बचने के लिए एक वर्म हॉल को ओपन करता है और वहां से पृथ्वी की ओर निकल पड़ता है। अब इससे पहले कि उसका शिप क्रैश लैंड करे, इससे पहले ही एक रेस्क्यू पॉड में से वो प्रीडेटर निकलकर एक दूसरी लोकेशन पर आ जाता है, जिसके बाद में सीन शिफ्ट होता है इस कहानी के लीड कैरेक्टर यानी कि क्वीन मैकेना पर, जो कि एक स्नाइपर होता है। इस वक्त ये एक मिशन पर होता है जहां पर इसे किडनैप किए हुए आदमी को गुंडों से बचाना होता है। उसी वक्त बदकिस्मती से वो स्पेसशिप आकर वहीं पर क्रैश कर जाता है और वहां पर आग लग जाती है। इस हादसे में वो अपने मिशन में तो फेल होता ही होता है और साथ ही बेहोश भी हो जाता है। होश में आने पर उसे अपने पास में एक स्पेसशिप क्रैश दिखाई पड़ता है, जिसके अंदर थोड़ी बहुत जांच पड़ताल करने पर उसे प्रीडेटर का मुखौटा और उसका एक गॉन्टलेट मिलता है। मकेना बस उस गॉन्टलेट को चेक कर ही रहा होता है कि तभी वो गॉन्टलेट उसके हाथ में फिट हो जाता है। तभी वहां पर मकेना के साथी भी पहुंच जाते हैं और इस इतने बड़े क्रैश के ऊपर चर्चा करने लगते हैं। तभी मकेना उस मास्क को एक बैग में छिपा देता है और कहता है कि ये काम आएगा इस स्पेसशिप की क्रैश लैंडिंग के बारे में बताने के लिए, क्योंकि हमारे दिए गए मिशन में तो हम कामयाब हो ही नहीं है, तो कोई तो रीजन देना होगा ना गवर्नमेंट को। मगर इतने में ही वहां पर नॉर्मल प्रीडेटर पहुंच जाता है। अब हालांकि यहाँ पर क्वीन मैकेना उससे छुपने की कोशिश करता है, मगर उसका गॉन्टलेट जो कि एक स्मार्ट गॉन्टलेट होता है, उसके अंदर से एक ऐसा धारदार हथियार निकलता है जो कि उस प्रीडेटर को वहीं पर घायल कर डालता है। और जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि मैं जल्द ही प्रीडेटर के सारे वेपन्स पर एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा, तो वो वीडियो भी जल्द ही आने वाला है। Coming back to the main story, इसी वक्त यहाँ पर एक हेलीकॉप्टर की एंट्री होती है जिसमें कि गवर्नमेंट के खुफिया विभाग के लोग होते हैं। इनका काम था एलियंस पर यानी कि दूसरे ग्रहों से आए जीवों के ऊपर अपनी जांच पड़ताल करके उनके बारे में और जानना। इन्हीं के लीडर का नाम होता है will trigger, जो कि अपने बाकी सभी साथियों को कहता है कि इस स्पेसशिप के यहाँ क्रैश होने के बाद में इसका जितना भी मलबा और साथ ही इसमें से जितने भी एडवांस इक्विपमेंट्स निकलते हैं सभी को अपने साथ ले लो। अब इस हादसे के कुछ दिनों के निकल जाने के बाद में क्वीन मैकेना, जो कि इस वक्त मैक्सिको शहर में होता है, वो वहां के एक लोकल कुरियर सर्विस में जाकर उस गॉन्टलेट और साथ ही मास्क को अपने घर पर डिलीवर करवा देता है, जो कि रिसीव होता है कैलिफोर्निया में उसके बेटे रॉरी को। अपने फादर के द्वारा भेजे गए बॉक्स को जब वो ओपन करता है तो उसे भी उसके अंदर वो मास्क और साथ ही गॉन्टलेट मिलता है। जब वो उस गॉन्टलेट को छूकर देखता है तभी उसमें से एक शाइन करने वाला गैजेट बाहर निकलता है। वहीं दूसरी तरफ क्वीन मैकेना को मैक्सिको की पुलिस ने पकड़ लिया है और उस पर इल्जाम लगा था कि उसने स्पेस से आए क्रीचर के कुछ एडवांस्ड इक्विपमेंट्स अपने पास ही रख लिए हैं। हालांकि कड़ी पूछताछ के बावजूद भी क्वीन मैकेना उन्हें कुछ नहीं बताता जिसके बाद उसे जेल भेज दिया जाता है। इसी दौरान उसकी मुलाकात बस में कुछ क्रिमिनल से होती है, जिनमें एक विलियम नाम का शख्स भी था, जो कि बताता है कि इस पूरी बस में मेरी टीम ही जा रही है। हमने काफी बड़े बड़े काम किए हैं। दरअसल किसी वक्त ये सभी आर्मी में थे और हर कोई अपनी अपनी वजहों से आज जेल में था, जिनमें अब क्वीन मकेना भी शामिल हो चुका था। देखा जाए तो ये सारे के सारे एक्स आर्मी सोल्जर्स थे और इसमें एक बंदे को तो मैं कैसे भूल सकता हूँ, Theon Greyjoy, Game of Thrones वाला। वेल, अगर आपने मेरे Web Series Explainers वाले चैनल पर गेम ऑफ थ्रोन्स के एपिसोड्स नहीं देखे तो जाकर जरूर चेकआउट कीजिएगा। और अगर स्टेप बाय स्टेप एक एक एपिसोड देखना आपको बोर लगता है तो Franchise Explainer पर जाकर सीजन वन और सीजन टू के कंप्लीट डेढ़ घंटे से ऊपर बनाए गए वीडियो को चेकआउट कर सकते हो। Well, coming back to the main story, अब जब इतना बड़ा स्पेसशिप धरती पर आकर गिरा था तो गवर्नमेंट के खुफिया विभाग वाले लोग एक बायोलॉजिस्ट को हायर करते हैं ताकि उस स्पेसशिप से मिले मलबे के बारे में वो थोड़ी जानकारी इनको दे पाए। जिसके बाद एक हेलीकॉप्टर की मदद से केसी को उनके सीक्रेट डिपार्टमेंट पे लेकर आया जाता है। अंदर जाने पर केसी को प्रीडेटर के हथियार देखने को मिलते हैं, जिनमें एक था मास्क प्रीडेटर का, जिसे कि हमने प्रीडेटर फर्स्ट वाली मूवी में देखा था, और एक मास्क था alien वर्सेस प्रीडेटर वाली मूवी का, जो कि मैंने थर्ड नंबर पर एक्सप्लेन करी थी। वहीं पर एक थी शोल्डर कैनन, जो कि इसके लास्ट पार्ट में यूतानी कॉर्पोरेशन को मिली थी। जिसके बाद में केसी उस घायल प्रीडेटर की बॉडी को देख पाती है, जिसकी बनावट काफी हद तक इंसानों जैसी ही थी। इसके बाद में यहाँ के साइंटिस्ट केसी को प्रीडेटर के ब्लड का सैंपल दिखाते हैं, जिससे ये पता चलता है कि उनके अंदर की बनावट भी काफी हद तक इंसानों जैसी ही है। जिसके बाद सीन शिफ्ट होता है कहानी के मेन विलन यानी कि सुपर प्रीडेटर पर, जो कि इस वक्त पृथ्वी का रास्ता खोजते खाजते उस लोकेशन तक पहुंच चुका था जहां पर नॉर्मल प्रीडेटर का शिप क्रैश हुआ था। और अब गलती से रॉरी के हाथों जो डिवाइस एक्टिवेट हो गया था, सुपर प्रीडेटर ने उसे डिटेक्ट कर लिया था और अपनी एडवांस टेक्नोलॉजी की मदद से सुपर प्रीडेटर को रॉरी का एड्रेस भी मिल जाता है। रॉरी को तो इस वक्त ये लग रहा था कि वो बस एक छोटा सा गेम है और वो उसे एक वीडियो गेम समझकर खेल रहा था। वहीं पर सीन शिफ्ट होता है लैब में और इस वक्त वो छोटा प्रीडेटर यानी कि नॉर्मल प्रीडेटर अपने होश में आ जाता है। और इसके बाद तो होना क्या था, बस शोर शराबा खून खराबा। वो अपने सामने आए हर एक साइंटिस्ट को मौत के घाट उतारता जा रहा था। गार्ड्स आकर उसे रोकने की कोशिश करते हैं, मगर उसके सामने तो कौन ही टिक सकता था, क्योंकि वो बाकी इंसानों से तेज तर्रार और ताकतवर था। उस पर काफी बार फायरिंग भी करी जाती है, मगर उसकी चमड़ी इतनी हार्ड होती है कि फायरिंग का भी उस पर कोई असर नहीं होता। उस दानव से जान बचाने के लिए केसी एक लैब में छिप जाती है। वहीं प्रीडेटर बाहर निकलकर उन्हीं की बंदूकों से उन गार्ड्स को मारकर कांच तोड़कर पुराने वाले predators के हथियार अपने पास रख लेता है। इस मास्क के जरिए प्रीडेटर अपने दूसरे वाले मास्क को कनेक्ट करके रॉरी की लोकेशन का पता लगा लेता है। और अब क्योंकि वहां के लोगों में से सिर्फ ट्रेसी ही बची थी तो वो ट्रैंक्विलाइजर गन लेकर प्रीडेटर को मारने के लिए आगे बढ़ती है, मगर इससे पहले कि वो उसे मार पाती वो वहां से भाग चुका था। इसी बीच क्वीन मकेना जिस बस में था वो बस उसी लैब के आगे आकर रुकती है, जहां पर मकेना उस प्रीडेटर को भागता हुआ देख पाता है जिसे कि उसने घायल किया था।
इस वजह से वो वहाँ पर विलियम और उसकी टीम को अपने साथ मिलने के लिए कहता है और बताता है कि मैंने कुछ टाइम पहले एक ऐसे क्रीचर के साथ में सामना किया था जो कि हमसे कहीं ज्यादा बड़ा, तेज, ताकतवर और एडवांस इक्विपमेंट से लैस है। अगर हमने आज उसे नहीं हराया तो कल को वो आकर हमारी पूरी पृथ्वी को ही खत्म कर देगा। इसलिए सारे एक्स सोल्जर्स मिलकर उसका साथ देने के लिए तैयार हो जाते हैं और अब ये सभी मिलकर उस बस को हाईजैक करने का प्लान बनाते हैं, जहां पर ये लोग नाटक में आपस में एक दूसरे से लड़ने लगते हैं। तभी फौजी आकर इन्हें छुड़वाते हैं और इसी बीच ये अपनी चालाकी से उस बस की चाबियां निकालकर उन सैनिकों को बाहर फेंक देते हैं और उस गाड़ी से उस प्रीडेटर का पीछा करना शुरू कर देते हैं। मगर इसी बीच भागती भागती केसी भी उस बस पर पहुंच जाती है और जब वो उस ट्रैंक्विलाइजर से उसके ऊपर वार करने वाली होती है कि तभी बस से उससे धक्का लगता है और वहीं पर गिर जाती है और उसका इंजेक्शन उसी के पैर में गिर जाता है, जिसकी वजह से वो बेहोश होना चालू हो जाती है। इस वक्त तक एयरफोर्स को भी पता लग चुका था कि कोई तो एक ऐसा यूएफओ यानी कि अनआइडेंटिफाइड ऑब्जेक्ट है जो कि हमारे रेडार सिस्टम में डिटेक्ट हुआ है, इसलिए वो सभी मिलकर उसके स्पेसशिप का पीछा करते हैं। लेकिन तभी सुपर प्रीडेटर अपने स्पेसशिप को इनविजिबल फॉर्म में बदलकर उनसे बचने की कोशिश करता है। यहाँ पर फाइटर जेट उसके ऊपर काफी सारी मिसाइल्स भी दागते हैं, लेकिन उस शील्ड की मदद से उस स्पेसशिप का बाल भी बांका नहीं हो पाता, जबकि सुपर प्रीडेटर के स्पेसशिप के सिर्फ एक ब्लास्ट से वो दोनों के दोनों प्लेन धाराशायी हो जाते हैं। जिसके बाद धरती पर एंट्री होती है सुपर प्रीडेटर की, जो कि साइज में काफी ज्यादा बड़ा और बहुत ही खूंखार दिख रहा था। जिसके बाद वो अपने दो कुत्ते जैसे दिखने वाले predators को रॉरी के घर का लोकेशन दे डालता है। यहाँ पर क्वीन मैकेना, कैसी और साथ ही विलियम ये सभी मिलकर ये सोचने लगते हैं कि आखिर हम इस प्रीडेटर को कैसे रोकें, क्योंकि अगर ये अपने स्पेसशिप तक पहुंच गया तो ये अपने ग्रह पर सिग्नल देके अपने बाकी साथियों को भी बुला लेगा, जिसके बाद तो उन सभी से सामना करना बहुत भारी पड़ जाएगा। वहीं सीन शिफ्ट होता है रॉरी की तरफ, जो कि उस मुखौटे से एक रोशनी को निकलता देख पाता है और जब वो उसे पहनता है तो वो देख पाता है कि किस तरीके से predators इंसानों का डीएनए अपने शरीर में डालकर अपने आप को एनहेंस्ड कर रहे थे। देखा जाए तो पृथ्वी के बाकी सभी जीवों से इंसान ही एक ऐसा जीव है जिसमें सोचने समझने की काफी अल्टीमेट पावर होती है और ये predators हर कुछ सालों में धरती पर आकर खास इंसानों से उनका डीएनए लेकर जाते रहते थे, ताकि फ्यूचर में आगे आने वाले हर सौ साल में एलियंस के साथ होने वाली फाइट में वो अपने आप को और ज्यादा मजबूत बना ले। बेसिकली आज हैलोवीन का दिन होता है और रॉरी उसी मुखौटे और गॉन्टलेट को पहनकर लोगों के घरों में टॉफियां लेने के लिए पहुंच जाता है, मगर तभी गलती से वो एक ऐसे शख्स के घर में पहुंचता है जो कि उसे गालियां देकर घर से भगा देता है। रॉरी तो चुपचाप वहां से जाने लगता है, मगर वो शराबी पीछे से उसके ऊपर बोतल का कैप फेंक कर मारता है, लेकिन ये सारी चीजें उसका मास्क डिटेक्ट कर लेता है और उसी में से वो उसे शूट करता है, जिसकी मदद से वो तो मरता ही है लेकिन उसका घर भी पूरी तरीके से उड़ जाता है। इस ब्लास्ट के बारे में क्वीन मकेना को भी पता चल जाता है और उसे लगता है कि उसका बेटा जरूर कहीं यहीं आसपास होगा।
इसीलिए वो अपनी टीम के साथ में उसे बचाने के लिए पहुंचता है। इसी बीच उसका सामना कुत्ते जैसे प्रीडेटर से होता है। वहां पर इस वक्त ऐसे दो मौजूद थे, जिसमें से एक को तो क्वीन मकेना अपनी लॉन्चर गन से फोड़ देता है, वहीं दूसरे पर विलियम की टीम बहुत सारी गोलियां मार मार कर अधमरा कर देती है और फाइनली केसी आकर उसके सर में वार करती है और उसे खत्म कर डालती है। मगर इसी बीच वहां पर नॉर्मल प्रीडेटर पहुंच जाता है और रॉरी से अपने इक्विपमेंट्स वापस मांगता है, लेकिन तभी विलियम की टीम में से एक शख्स थोड़ा अजीब होने का बिहेव करता है और जैसे ही प्रीडेटर का ध्यान बढ़ता है तो पीछे से मकैना अपने बेटे रोरी और कैसी को लेकर वहां से भाग जाता है। भागते भागते ये सभी लोग एक स्कूल में पहुंचते हैं, मगर वहां पर भी नॉर्मल प्रीडेटर पहुंच जाता है। हालांकि उसका मकसद इन लोगों को नुकसान पहुंचाना नहीं था, वो तो बस वापस से अपने इक्विपमेंट्स पाना चाहता था ताकि उनकी मदद से कार्गो को सुरक्षित रख सके। मगर इतने में ही वहां पर सुपर प्रीडेटर पहुंच जाता है और अपने एक ही हाथ से नॉर्मल वाले को खींचकर बाहर निकाल देता है। और फिर आता है इस मूवी का एक one of the best scene, जहां पर सुपर प्रीडेटर और नॉर्मल प्रीडेटर की एक बहुत ही शानदार फाइट हमें दिखाई जाती है। बड़ा वाला छोटे वाले को एक हाथ में उठा उठा कर फेंक रहा था, साथ ही वो उस छोटे वाले को ये भी पूछता है कि आखिर तूने कार्गो कहाँ पर छिपा कर रखा है, मगर नॉर्मल प्रीडेटर उसे कोई जवाब नहीं देता। इसका मतलब साफ था कि स्टार्टिंग में हमने जो चेज सीक्वेंस देखा था वो इन्हीं दोनों के बीच चल रहा था और इसने इस बड़े वाले का कार्गो चुरा कर अपने पास रख लिया था। और अब क्योंकि सुपर प्रीडेटर को गुस्सा आ चुका था तो वो अपने एक ही हाथ से छोटे वाले की मुंडी पकड़कर खींच डालता है, जहां पर उसका सर रीढ़ की हड्डी के साथ में बाहर आ जाता है। इसी बीच उस सुपर प्रीडेटर से अपनी जान बचाकर ये सभी मौका पाकर वहां से भाग जाते हैं, लेकिन बदकिस्मती से विल के हाथों पकड़े जाते हैं, जिसके बाद तो क्वीन मकेना की खूब सारी पिटाई होती है और उससे पूछा जाता है कि आखिर तुमने वो सारे इक्विपमेंट्स कहाँ छिपा कर रखे हैं जो कि तुमने हमसे उस स्पेसशिप से पहले ही निकाल लिए थे, मगर मकेना उन्हें कुछ नहीं बताता। जिसके बाद वो केसी से भी पूछताछ करता है, मगर केसी भी उसे कुछ नहीं बताती, जहां पर विल उसे कहता है कि मेरा ये मानना है कि हर कुछ सालों में ये predators हमारी धरती पर आते हैं और सबसे स्मार्ट लोगों से लड़कर या तो उन्हें अपने साथ ले जाते हैं या फिर उनका डीएनए इंजेक्ट करके अपने पास अपने अंदर डालने की कोशिश करते हैं ताकि वो अपने आप को और बेहतर बना सके। उनका प्लान कुछ ज्यादा बड़ा है और उन्हें रोकने के लिए हमें उनके एडवांस इक्विपमेंट्स की जरूरत है। हमें उन्हें ज्यादा ताकतवर होने से पहले रोकना होगा। इसी बीच सुपर प्रीडेटर पहुंच चुका होता है रॉरी के घर पर और थोड़ी बहुत जांच पड़ताल के बाद उसे पता लग जाता है कि आखिर उस नॉर्मल प्रीडेटर का स्पेसशिप कहाँ पर है, क्योंकि वो चुराया गया कार्गो उसी में ही है। अभी कार्गो क्या है ये मैं आपको आगे इस कहानी में बताऊंगा। वहीं दूसरी तरफ क्वीन मकेना, जिसने कि उस गॉन्टलेट में से इनविजिबल करने वाले उस एडवांस डिवाइस को मुंह में निगल लिया था, वो उसकी मदद से गायब होकर उनकी नाक के नीचे से उन्हीं का ही हेलीकॉप्टर लेकर भाग जाता है और सीधा उस नॉर्मल प्रीडेटर के स्पेसशिप तक पहुंचने की कोशिश करता है, क्योंकि वो जानता था कि वो बड़ा वाला उस स्पेसशिप के पीछे ही आया है, तो अगर उसे ही खत्म कर दिया जाएगा तो फिर इनके यहाँ पर वापस आने की संभावना कम होगी। मगर चालाक विल तो रॉरी को लेकर ऑलरेडी इनके स्पेसशिप तक पहुंच चुका था। अब क्योंकि रॉरी ने पहले भी प्रीडेटर का मास्क उठाया था तो उसे इनकी लैंग्वेजेस और साथ ही वो किस तरीके से काम करते हैं इनके बारे में थोड़ी बहुत नॉलेज थी और इसी की मदद से रॉरी उस स्पेसशिप का दरवाजा खोल पाता है। विल कहता है कि तुमने काफी अच्छा काम किया, मगर इतने में ही वहां पर क्वीन मकेना आकर अपने इनविजिबल फॉर्म में पहले तो उन सभी को मारता है और फिर अपने बेटे को वहां से ले जाने के लिए वहां पर मौजूद बाकी लोगों की आंख में ट्रैंक्विलाइजर गन से पार कर देता है। मगर इसी बीच वहां पर सुपर प्रीडेटर पहुंच जाता है और इनके एक साथी को घायल कर देता है। हमेशा से predators की आदत थी कि इंसानों को एक चारे की तरह इस्तेमाल करे, उन्हें भगाए, उन्हें दौड़ाए, उनके साथ खेले और वक्त आने पर उन्हें मार दे। और ऐसा ही सेम कुछ इस बार भी होता है, जहां पर सुपर प्रीडेटर वहां पर मौजूद सभी इक्विपमेंट्स को हैक करके उन्हें उन्हीं की लैंग्वेज में ये धमकी देता है कि तुम्हारे पास में सिर्फ सात मिनट है, मुझसे छिपना चाहो तो छिप जाओ, अगर पकड़ में आए तो जान से मार दूंगा। जिसके बाद तो इस मैसेज पर हर कोई उन सात मिनटों में उस प्रीडेटर को खत्म करने के लिए ट्रैप्स बनाने लगता है। मगर उन्हें क्या पता था कि प्रीडेटर के पास में उसके थर्मल विजन्स हैं, जिनकी मदद से वो हीट डिटेक्शन करके हर किसी को ढूंढ सकता था। वेल अब क्योंकि उन लोगों के पास में सिर्फ सात आठ मिनट ही थे, इसलिए क्वीन मकेना और विल आपस में ही टीम अप कर लेते हैं और सुपर प्रीडेटर को मारने की कोशिश करते हैं, जहां पर विल के कंधे पर शोल्डर कैनन थी, मगर उसे ठीक तरीके से इस्तेमाल न करने की वजह से वो शोल्डर कैनन से खुद ही मारा जाता है। यहाँ पर प्रीडेटर एक एक करके उन सभी को जान से मारता जा रहा था कि तभी वहां पर एक शख्स उसे देख लेता है और अपनी लॉन्चर गन से उसे जला देता है, मगर वो तो सुपर प्रीडेटर था, इसलिए आग का उस पर कोई असर नहीं होता। और अब देखते ही देखते सुपर प्रीडेटर रॉरी को अपने साथ उसका डीएनए निकालने के लिए अपने स्पेसशिप में ले जाने लगता है। अपने बेटे की जान को खतरे में देखकर क्वीन मकेना उसके शिप पर कूद पड़ता है, लेकिन जब प्रीडेटर अपने शिप को इनविजिबल करने वाला डिवाइस इस्तेमाल करता है तो उससे एक की तो टांग ही कट जाती है और दूसरा उस स्पेसशिप को रोकने के लिए उसी की टरबाइन में कूद कर अपनी जान दे देता है। अपना स्पेसशिप खराब हो जाने की वजह से सुपर प्रीडेटर को क्वीन मकेना पर बहुत गुस्सा आता है और वो उसे बहुत पीटने लगता है। तभी पीछे से केसी आकर उस पर कूद जाती है, मगर सुपर प्रीडेटर का सामना तो कौन ही कर सकता था। लेकिन तभी उन दोनों की हेल्प करने के लिए रॉरी उस शिप का इनविजिबल फॉर्म एक्टिव कर देता है और जो सुपर प्रीडेटर का हाथ उस शिप पर था वो वहीं पर कट जाता है। इस हादसे का मौका पाकर क्वीन मकेना उसके ऊपर अगेन उसी के कटे हाथ से शूट कर देता है, जिससे कि उस सुपर प्रीडेटर के दोनों पैर भी पूरी तरीके से नाकाम हो जाते हैं। और फिर होता है मुकाबला बराबरी का, जहां पर उस हाथ पैर कटे हुए प्रीडेटर को क्वीन मकेना अपनी गन से सर पे शूट करके जान से मार डालता है। और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर खत्म होती है। वहीं पर इस मूवी का एक पोस्ट क्रेडिट सीन हमें दिखाया जाता है, जहां पर उस हादसे के कुछ महीनों बाद क्वीन मकेना को प्रमोशन मिल जाता है और साथ ही गवर्नमेंट के खुफिया विभाग में उसे एक हाई पोजीशन भी मिल जाती है। इस वक्त तक उन्हें उनके शिप से वो कार्गो भी मिल चुका था, जिसके बारे में ये पूरी मूवी में हर बार जिक्र हुए थे। इसमें से इन्हें एक छोटा सा गॉन्टलेट मिलता है और जब एक साइंटिस्ट उसे छूता है तो उसमें से एंटी प्रीडेटर सूट निकलता है, जो कि बेसिकली उस नॉर्मल प्रीडेटर ने इंसानों के लिए लाया था ताकि वो सुपर प्रीडेटर से अपनी जान को बचा सके और अपने ग्रह की रक्षा कर सके। और इसी तगड़े सस्पेंस के साथ ये शानदार कहानी यहीं पर खत्म होती है। सो गाइज, आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज मुझे लाइक और comment करके जरूर बताइएगा। और अगर पहली बार इस चैनल पर आए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि इसके बाद में मैं इसका सिक्स्थ पार्ट जल्द ही लेकर आऊंगा। सो तब तक के लिए keep watching and stay safe. मिलते हैं अगले वीडियो में।